नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे JEE Main 2021 में हम कैसे ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकें। स्पेशली मैथमेटिक्स पार्ट की बात करेंगे कि वहां पर हमें कौन कौन से टॉपिक्स करने चाहिए, किस टॉपिक से कितने क्वेश्चन हर साल आ रहे हैं। स्पेशली 2020 का जनवरी टाइम का पूरा एनालिसिस कर लेंगे कि वहां पर जैसे मैथमेटिकल रीजनिंग से हर बार हर शिफ्ट में क्वेश्चन आया है, ऐसे करके किन किन टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन आए, पूरा अपन डिटेल में बात कर लेंगे। साथ ही साथ वीडियो के एंड में मैं अपना स्कोर कार्ड भी आपके साथ शेयर कर दूंगा कि ये स्ट्रेटेजी फॉलो करके मुझे मैथमेटिक्स पार्ट में कितने परसेंटाइल वगैरह आए थे। ऑल्दो कोई इतने ज़्यादा वगैरह परसेंटाइल नहीं आए थे, लेकिन जो मुझे कॉलेज चाहिए था, जो ब्रांच चाहिए थी, मुझे मिल गई। सो ये स्ट्रेटेजी मैं आपके साथ भी शेयर कर देता हूँ कि कौन से टॉपिक को आपको सबसे पहले करना चाहिए। उसके लिए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन रिकॉर्डिंग पर।
सो, इस वीडियो में अपन बात करें थी कैसे आप JEE Main 2021 में मैथमेटिक्स पार्ट में 99.6 Percentile से ज़्यादा स्कोर कर पाएँ, ठीक है। तो उसके लिए देखो क्या है, यहाँ पर मैंने कुछ बनाया है कि जैसे यहाँ पर मैंने चैप्टर्स लिखे हैं और यहाँ पर सेवन्थ जेन शिफ्ट वन में कितने कितने क्वेश्चन आए, सेवन्थ जेन शिफ्ट टू में कितने क्वेश्चन आए, ठीक है। और ये एट जे एस वन का मतलब है एट्थ जेन शिफ्ट वन, ऐसे करके यहाँ पर मैंने जो जनवरी अटैम्प्ट है JEE Mains 2020 का, उसका यहाँ पर एनालिसिस किया है कि कितने कितने किस टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन आए। और ये जो मैंने यहाँ पर अरेंज किया है, ठीक है, जैसे फर्स्ट नंबर मैथमेटिकल रीजनिंग को इसलिए रखा है और सेकंड नंबर पे ये इसलिए ऑर्डर इसलिए रखा है कि ताकि ये जो टॉपिक से बहुत जल्दी हो जाते हैं और आपको बिल्कुल एक क्वेश्चन शॉर्ट शॉर्ट है यहाँ से आएगा ही आएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अपन बात करते हैं मैथमेटिकल रीजनिंग के। तो मैथमेटिकल रीजनिंग में आप देखोगे तो सेवन्थ जेन शिफ्ट वन में एक क्वेश्चन, मतलब जो पूरा जनवरी अटेम्प्ट था उसमें एक एक क्वेश्चन एक एक क्वेश्चन आया ही आया है, ठीक है। इसमें आपको मतलब ट्रुथ टेबल वाले क्वेश्चन यहाँ पे आपको आने चाहिए, करते आने चाहिए। इसके बाद फिर ये टोटोलॉजी क्या होती है, ये सब क्वेश्चन वगैरह करते आने चाहिए। बहुत ईजी टॉपिक है, एक दिन में करोगे तो यहाँ बहुत अच्छे से हो जाएगा। इसके बाद फिर यहाँ पर जो मैंने टोटल लिखा, टोटल का मतलब है कि छः शिफ्ट में से छः में क्वेश्चन आया, ठीक है ना, छः में क्वेश्चन आया, तो सिक्स बाई सिक्स मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। अच्छा, ये जिसका ये जो वैल्यू है जिसकी ज़्यादा होगी वो वहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, वो टॉपिक उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन भैया जैसे ये तो वन पॉइंट थ्री था, इसको आपने पहले क्यों नहीं लिखा? तो इसलिए नहीं लिखा क्योंकि यार ये देखो डिफरेंशियल इक्वेशन करने जाओगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, ठीक है। लेकिन वहीं पे मैथमेटिकल रीजनिंग करोगे तो वहीं से तुम्हें एक क्वेश्चन बहुत जल्दी से मिल जाएगा, बहुत जल्दी टॉपिक कवर हो जाएगा और एक क्वेश्चन भी तुम्हें मिल जाएगा। इसके बाद फिर बात करें मैथमेटिकल रीजनिंग, बता दिया कि एक क्वेश्चन शॉर्ट शॉर्ट है, मतलब ये आना ही आना है मैथमेटिकल रीजनिंग से क्वेश्चन। तो इसके सेकंड नंबर बात करें प्रोबेबिलिटी, तो प्रोबेबिलिटी से भी एक क्वेश्चन तुम देख रहे हो, एक क्वेश्चन हर जनवरी के शिफ्ट में आए है। इसके बाद फिर डिफरेंशियल इक्वेशन की बात करें तो डिफरेंशियल इक्वेशन में एक क्वेश्चन, कहीं पे दो क्वेश्चन भी आए हुए हैं, ठीक है। सेवन्थ जेन शिफ्ट टू और नाइन्थ जेन शिफ्ट वन में भी दो क्वेश्चन वगैरह आए हुए हैं, तो ये पूरा क्वेश्चन वगैरह आए हैं। इसके बाद फिर थ्री डी ज्योमेट्री की बात करें तो थ्री डी ज्योमेट्री से भी एक एक क्वेश्चन अपने को देखने को मिला है, कभी कोई क्वेश्चन नहीं भी आया है, लेकिन वहीं पर फिर नाइन्थ जनवरी शिफ्ट टू में दो क्वेश्चन अपने को देखने को मिले हैं। इसके बाद फिर बात करें कि स्टेटिस्टिक्स से पहले area bounded by the curve बात कर लेते हैं। Area bounded by the curve में मैं आपको मतलब इंटीग्रेशन निकालते आना चाहिए कि अपर माइनस लोअर, थोड़ा यहाँ पर आपको ज्योमेट्री वगैरह अच्छी होनी चाहिए, ठीक है। आ, मतलब कर्व वगैरह बनाते आनी चाहिए कि पैराबोला कर्व कैसा बनता है, ठीक है, दोनों y square equal to four x वाला और x square equal to four a y वाला। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बात कर लेते हैं इस वीडियो के स्पॉन्सर के जो है अनअकैडमी। अनअकैडमी जो है मैराथन क्लासेस स्टार्ट कर रही है। अब ये जो मैराथन क्लासेस है किन स्टूडेंट के लिए बेनिफिशियल हो सकती है, तो जो भी student M H C T twenty twenty two के लिए टारगेट कर रहे हैं, ठीक है, उनके लिए मैराथन क्लासेस जो है फ्री क्लासेस हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको कोई सब्सक्रिप्शन वगैरह लेने की जरूरत नहीं है, आप ये फ्री क्लासेस को एक्सेस कर सकते हो। भैया कैसे एक्सेस कर सकते हैं, तो उसके लिए क्या करना है, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, वहाँ पर आप जैसे ही उस लिंक पर जाओगे तो यहाँ पर आपके सामने ऐसा जो है इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आप जो सारे लेक्चर है उनको फ्री में एक्सेस कर सकते हो। अगर केमिकल बॉन्डिंग यहाँ पर प्रार्थना मैम पढ़ा रही हैं तो वहाँ पर आप एक्सेस कर सकते हो। ऐसे करके सारी चीज़ यहाँ पर एक्सेस कर सकते हो। और अगर फ्री लेक्चर्स के बाद अगर आपको सब्सक्रिप्शन वगैरह लेना है तो यहाँ पर सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हो, जिससे तुम बहुत सारी चीज़ें जो है वो एक्सेस कर सकते हो। जैसे मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर अगर सब्सक्रिप्शन लेते हो तुम्हें क्या क्या चीज़ें मिलेंगी, तो जो भी है यहाँ पर तुम मल्टीपल एजुकेटर से पढ़ सकते हो। फिर यहाँ पर लाइव क्लासेस वगैरह तुम एक्सेस कर सकते हो। इसके बाद फिर यहाँ पर डाउट क्लियरिंग सेशन तुम्हें मिल जाएगा। और यहाँ पर एक सिंगल सब्सक्रिप्शन लेने पर बहुत सारे बहुत सारे जो बैचेस हैं उनके एक्सेस तुम यहाँ पर कर सकते हो। इसके बाद भी अगर सब्सक्रिप्शन लेना है तो कैसे ले सकते हैं, तो देखो यहाँ पर आओगे तो यहाँ पर गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर गेट सब्सक्रिप्शन जैसे क्लिक करोगे इसको अनअकैडमी ऐप से ओपन कर लेना। और अनअकैडमी ऐप से ओपन करने के बाद यहाँ पर इनका जो सब्सक्रिप्शन का प्लान वगैरह आ जाएगा। अगर फॉर एग्जांपल अपने कन्वीनियंस के हिसाब से तुम ले सकते हो ट्वेल्व मंथ, ट्वेंटी फोर मंथ, अगर सिक्स मंथ का लेते हो तो थर्टीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का यहाँ पर पड़ रहा है। और रेफरल कोड की अगर बात करें तो रेफरल कोड में तुम यूज़ कर सकते हो SHOBHIT2020, जिससे होगा क्या कि तुम्हें एक्स्ट्रा टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। अब वापस आते हैं अपनी वीडियो पर, ठीक है। तो ये area bounded by the curve से भी तुम देखोगे तो एक एक क्वेश्चन तुम्हें देखने को मिले ही हैं। इसके बाद कभी कभी क्वेश्चन नहीं भी आए। इसके बाद फिर स्टेटिस्टिक्स की बात करें तो स्टेटिस्टिक्स में एक क्वेश्चन मीन वेरिएंस का आता ही आता है, तो वहाँ से भी एक एक क्वेश्चन अपने को देखने को मिले। इसके बाद फिर डिटर्मिनेंट की बात करें तो डिटर्मिनेंट से दो दो क्वेश्चन भी आए हुए हैं, ठीक है। अब देखो डिटर्मिनेंट एक फेमस क्वेश्चन है, मतलब फेमस कॉन्सेप्ट है जेईई मेन का, उससे क्वेश्चन आते ही आते हैं कि आपको अगर कोई तीन आपको इक्वेशन दे दी और बोला कि इसके नॉन जीरो सोल्यूशन है या इनकंसिस्टेंट सोल्यूशन है तो लैम्डा की वैल्यू क्या होगी, ठीक है, ऐसे करके आपसे क्वेश्चन आते ही आते हैं। तो डिटर्मिनेंट वाले पार्ट का ये वाला क्वेश्चन तुम तैयार कर लेना, ठीक है, अच्छे से कर लेना डिटर्मिनेंट को, क्योंकि आगे भी काम आता है, जो दूसरे टॉपिक्स है ना उनमें भी डिटर्मिनेंट वगैरह के कॉन्सेप्ट काम आते हैं, तो इसको अच्छे से कर लेना। इसके बाद मेट्राइसिस की बात करें तो एक एक क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिला ही मेट्राइसिस में भी। इसके बाद फिर बाइनोमियल थ्योरम की बात करें तो कभी कभी दो क्वेश्चन भी आए हैं और कंसिस्टेंटली एक क्वेश्चन आया, कभी कभी क्वेश्चन नहीं भी आया, लेकिन फिर नाइन्थ जेन शिफ्ट में दो क्वेश्चन भी अपने को देखने को मिले। इसके बाद क्वाड्रेटिक इक्वेशन की बात करें तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन से भी एक एक क्वेश्चन यहाँ पर अपने को देखने को मिले। फिर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री की बात करें तो देखो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बहुत बड़ा है, इसमें टोटल जो है पांच है, अपने पांच टॉपिक्स हैं। स्ट्रेट लाइन हो गया, सर्कल हो गया, इलिप्स हो गया, पैराबोला हो गया, हाइपरबोला हो गया। तो ये जो आ, सारे आ, ये पांच टॉपिक्स हैं, तो इनमें भी देखो सबसे ज़्यादा अगर कहीं से क्वेश्चन आए, किसी टॉपिक किसी चैप्टर से क्वेश्चन आए तो वो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री। कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री बड़ा भी है, करने में टाइम भी लगेगा, इसलिए मैंने इसको नीचे रखा है। बाकी यहाँ से तुम्हें तीन से चार क्वेश्चन, कभी कभी पाँच क्वेश्चन भी देखने को मिले, ठीक है। इसके बाद फिर बात करें ट्वेल्थ नंबर इंटीग्रल कैलकुलस। अभी इंटीग्रल कैलकुलस को बहुत अच्छे से कर लेना, क्योंकि दूसरे टॉपिक जो है ना, जैसे कभी कभी ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन में भी घुसा के क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ठीक है। तो इंटीग्रल कैलकुलस में देखोगे तो अगर सिर्फ इंटीग्रल कैलकुलस की बात करोगे तो एक एक क्वेश्चन यहाँ से आया ही है, कहीं पे तीन क्वेश्चन भी आए, नाइन्थ जनवरी शिफ्ट वन में तीन क्वेश्चन भी इंटीग्रल कैलकुलस के देखने को मिले अपने को। इसके बाद फिर बात करें तो वेक्टर, तो वेक्टर से भी एक क्वेश्चन देखो बिल्कुल कंसिस्टेंट आया है, एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन एक क्वेश्चन आया ही आया है। इसके बाद फिर एओडी एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव की बात करें तो यहाँ से भी एक एक क्वेश्चन अपने को देखने को मिला है जनवरी अटेम्प्ट में टू थाउजेंड ट्वेंटी के, और कभी कभी नाइन्थ जन शिफ्ट टू में दो क्वेश्चन भी अपने को देखने को मिले एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव के, ठीक है। इसके बाद फिर अपन बात करें LCD limit continuity and differentiability की, तो यहाँ से भी दो दो क्वेश्चन अपने को देखने को मिले। इसके बाद ट्रिग्नोमेट्री की बात करें, ट्रिग्नोमेट्री से एज सच को डायरेक्ट क्वेश्चन ही आता है, लेकिन एक एक क्वेश्चन एक एक क्वेश्चन अपने को देखने को मिले जहाँ ट्रिग्नोमेट्री के कॉन्सेप्ट वगैरह यूज हो रहे हैं। इसके बाद सीक्वेंस सीरीज, यहाँ पर एपी जीपी और एचपी आते, आती है, तो उसके भी तुम्हें एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन कभी कभी तीन क्वेश्चन भी देखने को मिले। इसके बाद फिर पीएनसी की बात करें तो पीएनसी में परमुटेशन कॉम्बिनेशन में भी एक एक क्वेश्चन दो क्वेश्चन भी देखने को मिले, ठीक है। अच्छा, यहाँ से एक एक क्वेश्चन भी आते ही आते तो आपने इसको ऊपर क्यों नहीं रखा? देखो क्या है ना, पीएनसी ऐसा सब्जेक्ट मतलब ऐसा टॉपिक है ना, ठीक है, ऐसा चैप्टर है कि जहाँ पर अगर तुम्हें सारे कॉन्सेप्ट आते भी है ना तो भी तुम शॉर्ट शॉर्ट नहीं कह सकते कि जो मेरा आंसर आया है वो सही है कि नहीं, ठीक है। तो ये पीएनसी को थोड़ा नीचे रखा है मैंने, ठीक है। इसके बाद फिर कॉम्प्लेक्स नंबर की बात करें तो कॉम्प्लेक्स नंबर से भी एक एक क्वेश्चन आया। कॉम्प्लेक्स नंबर करने में भी ज़्यादा टाइम लगता है, ठीक है, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, क्यूब रूट ऑफ यूनिटी है, ऐसे करके बहुत सारी चीज़ें हैं। फिर सेट रिलेशन फंक्शन को आखिरी में रखा क्योंकि इसका भी आवल वैसा ही है कि अगर तुम कितना भी स्ट्रॉन्ग कर लो, ठीक है, वहाँ पर अगर कोई डिफिकल्ट क्वेश्चन या अगर कुछ घुमा फिरा क्वेश्चन आएगा तो फिर नहीं बनता है वो, ठीक है, जिसको मैंने आखिरी में रखा है। बाकी यहाँ से भी देखोगे तो दो क्वेश्चन एक क्वेश्चन आए ही आए हैं। तो ये पूरा था कि जो जनवरी जनवरी अटैम्प्ट 2020 में, ठीक है, सब टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चन आए हैं, ठीक है, सब में पूरा 25 जो क्वेश्चन है वो कैसे डिस्ट्रीब्यूटेड थे, तो पूरा यहाँ पे मैंने अप, अपने एनालिसिस कर लिया है। तो इस हिसाब से तुम अपने मैथ्स का जो है वो मैथ्स का जो स्टडी प्लान है वो इस हिसाब से बना सकते हो कि सबसे पहले भैया मेरे को मैथमेटिकल रीजनिंग बहुत ईजी है, वो जल्दी हो जाएगा तो इसको उड़ा देता हूँ मैं, इसके बाद प्रोबेबिलिटी ऐसे करके ये जो पूरा ऑर्डर ऑर्डर में ही लिखा है मैंने कि किन टॉपिक को सबसे पहले करना, किन टॉपिक को सबसे लास्ट में करना, ठीक है, जिससे तुम्हारा जो स्कोर है बहुत ज़्यादा तुम स्कोर कर पाओ। और साथ ही साथ मैं अपना स्कोर कार्ड भी दिखा देता हूँ कि ये स्ट्रेटजी फॉलो करके मुझे कितनी हेल्प वगैरह हुई थी। तो मैंने 2019 में जेई दी थी, तो अगर इसमें बात करें तो देखोगे मेरा अगर अप्रैल वाला आइटम देखोगे तो यहाँ पर मैथमेटिक्स में 99.61 परसेंटाइल यहाँ पर मुझे मिले थे। ऐसे करके ये तो ठीक है, जो भी आया आया, ठीक है, इतने कोई ज़्यादा हाई फाई नहीं आया, लेकिन तुम इससे ज़्यादा ये करोगे ना, अच्छे से इसको फॉलो कर लोगे ना, तो इससे ज़्यादा भी स्कोर कर सकते हो तुम। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल में पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।